Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज मैं एक और नई रेसिपी के साथ आप सबके पास आ गई हूँ। तो देखिए, आज मैं बनाने वाली हूँ आप लोग लोगों के लिए खरबूजे का मिल्क शेक, kharbuja पंच, आप जो चाहे वो बोल सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है और यकीन मानिए अगर आप इस तरीके से प्रेजेंट करेंगे ना तो बच्चे हों बड़े हों सबका दिल जीत लेंगे आप। जितना ही टेस्टी ये दिखने में लगता है ना प्रेजेंटेशन के साथ, उतना ही ज़्यादा टेस्टी ये खाने में भी लगता है, पीने में लगता है। इसको खा भी सकते हैं आप स्पून से और स्ट्रॉ से आप इसका स्वाद भी ले सकते हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो चलिए इसको झटपट से बनाना शुरू करते हैं। अपनी आज की ये kharbuja पंच रेसिपी बनाने के लिए हमें क्या-क्या लगेगा मैं आपको दिखा देती हूँ। बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट की इसमें ज़रूरत नहीं है, सिर्फ़ और सिर्फ हमारा मेन इंग्रेडिएंट यही रहेगा कि हमारा kharbuja musk melon, जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं। मैंने क्या किया है, इसको जस्ट ऊपर से एक इंच तक का पीस इसका कट कर लिया है, जिसको हम एक एज ए ढक्कन की तरह हम उसको यूज़ करेंगे। इसको ऐसे कट करने के बाद क्या करना है, इसके जितने भी अंदर के बीज होते हैं उन सबको निकाल के हमको सेपरेट कर लेना है। और इस तरीके से स्पून की हेल्प से अगर आप निकालेंगे ना तो ये अंदर से बिल्कुल एक कटोरी की तरीके से बन जाएगा, जो आपको बाद में प्रेजेंटेशन के लिए बहुत काम आने वाला है। तो देखिए मैं किस तरीके से निकाल रही हूँ, ठीक इसी तरीके से आपको निकालना है और ये बहुत आसानी से निकल जाता है, कोई भी दिक्कत नहीं आती। और ये जो बीज है ना, इनको भी मत फेंकिए, इनको धो के साफ़ करके आप सुखा सकते हैं, तो ये आपके मगज़ के बीज तैयार हो जाएंगे, जो आप बाद में किसी भी मिठाई बनाने में, खीर बनाने में, शेक बनाने में, सब्जियों की ग्रेवी बनाने में आप इनको बहुत आराम से यूज़ कर सकते हैं। ये बाज़ार में रेडीमेड भी मिलते हैं, लेकिन जब घर में हम सीजनल फ्रूट्स आते हैं तो आप इस तरीके से इनको स्टोर करके भी रख सकते हैं। बट उनके लिए आपको अच्छे से इनको धोना है, साफ़ करना है और अच्छे से धूप में सुखाना है। तो चलिए देखिए मैंने सारे बीज को निकाल लिया है। अब मैं क्या करूँगी, जो इन, इसका अंदर का पल्प होता है, मतलब जो मेन kharbuja हम खाते हैं, उसको थोड़ा-थोड़ा करके, जैसे हम आइसक्रीम का स्कूप निकालते हैं ना, उस तरीके से हम कर करके इसका सारा जितना भी जो पल्प है, जो मेनली जिसको हम हिंदी में गूदा भी बोलते हैं, वो सारी चीज़ें हम निकाल के अलग कर लेंगे, ताकि कि हमारा ये अच्छे से शेल तैयार हो जाए, जिसमें हम अपना शेक यानी कि हम अपना आज का kharbuja muskmelon पंच जो है सर्व करने वाले हैं। तो बस देखिए किस तरीके से मैं कर रही हूँ, ठीक इसी तरीके से करना है। कोई गैस जलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, बहुत जल्दी बन जाता है और बहुत ज़्यादा टेस्टी बन के ये रेसिपी तैयार होती है। जिसको भी सर्व कर देंगे, स्पेशली बच्चों को ये बहुत ज़्यादा पसंद आता है, तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। आप इस तरीके का शेल तैयार करके इसमें कुल्फ़ी वगैरह भी जमा सकते हैं, वो भी बहुत अच्छी लगती है खाने में। मैं उसकी रेसिपी भी बहुत जल्द आप सबके साथ शेयर करूंगी, क्योंकि समर्स आ गए हैं, अब कुल्फ़ी, आइसक्रीम ये सब तो घर में बच्चों के लिए बनानी ही पड़ती है। तो देखिए कितना अच्छा सा हमारा ये बोल तैयार हो गया है और इसके ढक्कन को भी हम इसी तरीके से रेडी कर लेंगे।
और जितना भी हमने पल्प निकाला है अपना, उसको हमें क्या करना है, छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे और इनको हम मिक्सी में पीस के इसका शेक तैयार करेंगे। तो देखिए मैंने जितने भी ये इकट्ठे हुए हैं और जो ऊपर का शेल का निकाला था उसमें थोड़े से बीज थे, उसको भी मैंने सेपरेट कर दिया है। इनको छोटे पीसेस में कट कर लेंगे ताकि कि ये आराम से मिक्सी में बढ़िया सा पिस जाए। फ़ाइन हमको बिल्कुल पीसना है, कोई भी गुठली पीस नहीं रहनी चाहिए। और हम पूरा नहीं पीसने वाले हैं, इसके थोड़े से पीसेस हम रखेंगे ऊपर से डालने के लिए, शेक के बीच में गार्निशिंग के लिए, जो बहुत अच्छा टेस्ट देते हैं और बहुत अच्छा लुक आ जाता है इस फ्रूट पंच का। तो देखिए मैंने सारे पीसेस तैयार कर लिए हैं और अब मैं इस इनको छोटा बस काटने का यही बेसिकली मोटिव है कि जब हम इसका मिक्सर में इसका इसको ग्राइंड करेंगे तो फ़ाइन बिल्कुल रेडी हो, कहीं भी एक भी लम्स नहीं रहने चाहिए। तो देखिए मैंने हाफ़ को मैं ले लूँगी, इसमें हाफ़ से थोड़ा ज़्यादा ही ले लूँगी, कुछ ही पीसेस रखने हैं, सिर्फ एक बढ़िया सा उसमें टेक्सचर देने के लिए थोड़ा सा पीसेस आएंगे तो अच्छा लगेगा, तो उसके लिए सिर्फ गार्निशिंग के लिए कुछ पीसेस मैं रखूँगी, बाकी सारे पीसेस मैं अच्छे से मिक्सर में ग्राइंड कर लूँगी। तो देखिए यहाँ मैंने अभी एक ही kharbuja का आपको बना के दिखाया है। इसी तरीके से आप घर में जितने लोग हों उतने बना सकते हैं। यहाँ मैंने बिल्कुल चिल्ड मिल्क यूज़ किया है और चार आइस क्यूब यूज़ की हैं। दूध थोड़ा ही डाला है मैंने, करीब वन फोर्थ कप के करीब ही डाला है। और इसमें एक चम्मच चीनी डाल के मैंने इसका देखिए एक फ़ाइन इसका शेक, जैसे हम नॉर्मल शेक बनाते हैं ना, तो बस kharbuja का शेक है एक तरीके से। अब बस बारी आती है, अब चूँकि मैंने इसको फ्रूट पंच बोला है तो हम उस तरीके से ही इसको सर्व करने वाले हैं। थोड़ा सा एक डेजर्ट की तरीके से भी ये बनता है, अगर आप इसको शेक की तरीके से नहीं लेंगे तो ये एक डेजर्ट की तरीके से भी आप सर्व कर सकते हैं गेस्ट को। चूँकि ये कटोरी फॉर्म में तैयार हुआ है पूरा और ये गिर ना जाए, इसके लिए आपको क्या करना है, एक बोल ले लें, उसके अंदर इसको फिक्स कर दें और उसके अंदर आप अपना जितना हमने शेक बनाया था वो सारा मैंने देखिए डाला। और इसके बाद हमें क्या करना है, मैंने यहाँ पे विप्ड क्रीम यूज़ की है। ये अमूल फ्रेश क्रीम जो आती है उसको मैंने बीटर से कम से कम आठ मिनट तक बीट किया है और उसके बाद इसकी ये विप्ड क्रीम रेडी करी है, ये क्रीम डाली है। अगर आपके पास अमूल फ्रेश क्रीम नहीं होती है तो घर में जो मलाई यूज़ होती है ना, आप उसको भी बढ़िया सा पाउडर शुगर के साथ बीट करके उसको भी यूज़ कर सकते हैं, उसको भी डाल सकते हैं। और उसके बाद इसमें ढेर सारे जाएंगे नट्स। नट्स का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। एक तो विप्ड क्रीम है और ऊपर से ये शेक बहुत ज़्यादा हेल्दी और बहुत ज़्यादा रिच होता है। इसके बाद यहाँ पे मैंने ग्रेटेड कोकोनट ऐड की है। गरी के जितने भी लच्छे होते हैं ना, बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं जब क्रंची से मुंह में आते हैं ना खाने के लिए। गार्निशिंग के लिए मैंने यहाँ एक चेरी यूज़ की है और भी ढेर सारे ड्राई फ्रूट्स इसमें डालेंगे।
देखिए, आप अपने अकॉर्डिंग अपनी पसंद के भी ड्राई फ्रूट्स एंड नट्स जितने चाहें आप उतने ज़्यादा इस रेसिपी में यूज़ कर सकते हैं। और देखिए, इसको इस तरीके से सर्व करेंगे जब तो कितना ही अच्छा लग रहा है ना, बच्चे हों बड़े हों सब अट्रैक्ट होने वाले हैं। और फेस्टिवल आ रहा है, होली आ रही है, अगर आप होली में इस तरीके से सर्व करते हैं ना, एक तो गर्मी भी है, समर सीज़न है, तो बहुत ज़्यादा गेस्ट को पसंद आने वाला है। तो देखिए हमारा आज का ये फ्रूट पंच आपको कैसा लगा। muskmelon kharbuja से बना है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और हेल्दी भी है। तो देखिए कैसा लग रहा है। आप इसको इस तरीके से भी सर्व कर सकते हैं और इसकी ये शेल ऊपर की जो हमने लगाई है इसको हटा के इस तरीके से भी, देखिए मैंने अब जब सर्व किया है तो इसमें kharbuja के पीसेस ऊपर गार्निशिंग के लिए ऐड कर दिए हैं। तो इस तरीके से भी आप सर्व कर सकते हैं। दिखने में भी बहुत हेल्दी और रिच लगता है और खाने में भी उतना ही हेल्दी और रिच है। तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और आपको अगर आज की रेसिपी और मेरी मेहनत पसंद आ रही हो तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मुझे सपोर्ट करिएगा। Thank you so much for watching.